2028 की Olympics से cricket भी Olympics मुकाबलों में शामिल हो जाएगी, लेकिन फिर भी बाबर आजम और विराट कोहली समेत कोई भी सुपरस्टार गोल्ड मेडल नहीं जीत सकेगा, क्योंकि फुटबॉल Olympics की तरह cricket भी सिर्फ तेईस साल के खिलाड़ियों पर Olympics में खेलते देखी जाएगी, जिसकी वजह से ये सुपरस्टार्स नहीं खेल सकेंगे। और वेस्ट इंडीज़ की cricket टीम चाहे कुछ भी कर ले, वो Olympics मुकाबलों में हिस्सा नहीं ले सकती। और बहुत ही कम लोग ये बात जानते हैं कि cricket पहले Olympics मुकाबलों में शामिल थी, लेकिन तब कोई cricket खेलने को तैयार था ही नहीं, जिसकी वजह से इंटरनेशनल Olympics कमेटी ने cricket को Olympics से निकाल बाहर किया। लेकिन अब 2028 की Los Angeles Olympics से cricket फिर से Olympics में शामिल होगी और अकेली cricket नहीं बल्कि बेसबॉल, फ्लैग फुटबॉल, स्क्वाश और लैक्रोस समेत पांच नए खेल Olympics में जगह बनाने वाले हैं, जिसकी वजह से Olympics में खेलों की तादाद बत्तीस से बढ़कर सैंतीस हो जाएगी। और आज की हमारी ये वीडियो है Cricket in Olympics पर, जिसमें cricket की Olympics तारीख पर बात की जाएगी और Cricket in Olympics 2028 का तड़का भी लगाया जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने cricket Qasim Saleem को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें और आए वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत ही कम लोग इस बात को जानते हैं कि cricket Olympics के पहले एडिशन 1896 में शामिल थी, लेकिन किसी भी मुल्क ने Olympics में cricket खेलने की एंट्री ना दी, जिसकी वजह से Olympics के पहले मुकाबले में cricket खेली ना जा सकी। लेकिन फिर 1900 की पेरिस Olympics में cricket खेलने के लिए दो ममालिक आए, एक था ग्रेट ब्रिटेन और दूसरा फ्रांस। और फ्रांस की टीम में भी वही खिलाड़ी शामिल थे जिन्हें ग्रेट ब्रिटेन की cricket टीम में जगह ना मिल सकी, यानी कि टेक्निकली दोनों टीमों में खिलाड़ी एक ही मुल्क के थे। खैर, इन दोनों मुल्कों के दरमियान cricket टीमों का दो दिन पर मुश्तमिल एक Olympics मुकाबला हुआ, जिसे फ्रांस से इंग्लैंड ने जीत लिया और पहली बार Olympics का cricket का गोल्ड मेडल ग्रेट ब्रिटेन ने उठाया। हालांकि पहले इंटरनेशनल Olympics कमेटी ने दो टीमों की मौजूदगी में गोल्ड मेडल की जगह खाली रखी और एक टीम को यानी कि इंग्लैंड को सिल्वर दूसरी पोजीशन और फ्रांस को तीसरी ब्रॉन्ज पोजीशन दी। लेकिन बाद में इंटरनेशनल Olympics कमेटी ने तीसरे नंबर की पोजीशन खाली रखी और बरतानिया को यानी कि ग्रेट ब्रिटेन को नंबर वन गोल्ड और फ्रांस की टीम को सिल्वर मेडल दिया। क्योंकि Olympics खेलने सिर्फ दो टीमें ही आई थी, तो इसकी वजह से इंटरनेशनल Olympics कमेटी ने cricket को Olympics से निकाल बाहर किया और यूं cricket कम अज़ कम अगले 128 साल तक Olympics से बाहर होकर रह गई। हालांकि 2002 से आईसीसी cricket को Olympics में शामिल करवाने की कोशिशें करता रहा और इसे सभी cricket बोर्ड्स को तैयार भी कर लिया, लेकिन इंग्लैंड cricket बोर्ड और इंडियन cricket बोर्ड cricket को Olympics में शामिल करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे, बल्कि उन्होंने इसकी मुखालफत की थी।
इंग्लैंड cricket बोर्ड तो चलो Olympics cricket टीम बनाने के डर की वजह से इनकारी था, लेकिन इंडियन cricket बोर्ड कुछ अजीब खदशात पर Olympics मुकाबलों में cricket शामिल करने पर तैयार नहीं था, जिसमें एक वजह यह थी कि Olympics में cricket शामिल होने से cricket पर बीसीसीआई और आईसीसी का कंट्रोल ख़त्म हो जाएगा। और बीसीसीआई का दूसरा खदशा ये था कि अगर cricket को Olympics में शामिल कर दिया जाए तो इससे कहीं आईपीएल के जोड़ का या उसकी टक्कर का Olympics का जैसा इवेंट पैदा ना हो जाए, तो इसी वजह से बीसीसीआई इसकी मुखालफत करता रहा। खैर 2017 में इंग्लैंड cricket बोर्ड cricket को Olympics मुकाबलों में शामिल करवाने पर तैयार हो जाता है और इंडियन cricket बोर्ड को ये बात मानने में मजीद पाँच साल लग जाते हैं। 2020 में यूएसए cricket बोर्ड ने cricket को 2028 की Los Angeles Olympics में शामिल करवाने का मंसूबा पेश किया, जिसे बीसीसीआई कुछ तजावीज़ात के बाद मान जाती है। और यूं 2023 के cricket वर्ल्ड कप के आगाज़ पर ऐलान होता है कि अब cricket 2028 की Olympics में शामिल होगी, बल्कि इसे 2032 की Olympics में भी जगह मिलेगी। 2028 में cricket Olympics में शामिल होगी और इसका फॉर्मेट होगा टी ट्वेंटी। और कहा जाता है कि ये इवेंट 16 टीमों के दरमियान नॉकआउट सिस्टम पर होगा, यानी जो टीम भी मैच हारी वो फौरन बाहर हो जाएगी। बल्कि आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी के शुरू के सालों का इवेंट भी बिल्कुल नॉकआउट स्टेज की तरह का अपना अंदाज रखता था। हालांकि यहाँ पे हमने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के ऊपर एक वीडियो बना रखी है, आप देख सकते हैं कि वहाँ पर पहले आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का नाम ही आईसीसी नॉकआउट ट्रॉफी था। Cricket 2028 की Olympics में स्वागत किया जाएगा और मेंस और वुमेन दोनों cricket टीमें Olympics में अपना मुकाबला दिखाएंगी। लेकिन कहा जाता है कि फुटबॉल की तरह cricket में भी 23 साल के खिलाड़ियों की लिमिट लग सकती है, यानी कि सिर्फ 23 साल के खिलाड़ी खेल सकते हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि 16 टीमों को इसमें हिस्सा लेने की इजाज़त होगी, लेकिन अभी एज लिमिट होगी और कितनी टीमें पार्टिसिपेट करेंगी इसके ऊपर आईसीसी और इंटरनेशनल Olympics कमेटी का फैसला होना बाकी है। Cricket Olympics में शामिल होने से इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज़ दोनों की cricket टीमों को रोना बनता है, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ कोई आठ छोटे छोटे मुल्क मिलाकर एक टीम बनाते हैं और ये सब मिलकर बाकी मुल्कों से cricket खेलते हैं। लेकिन Olympics में ये आठ मुल्क एक टीम कैसे बना सकेंगे? और अगर टीम बना भी ली तो इनको Olympics मेडल मिल भी गया तो वो मेडल किस मुल्क का शुमार होगा, क्योंकि एक साथ एक ही मेडल आठ मुल्कों में तो बांटा नहीं जा सकता। और यही सूरत हाल इंग्लैंड के लिए भी है, क्योंकि इंग्लैंड में cricket England, Wales, North Ireland और स्कॉटलैंड अलग अलग cricket टीमें हैं, लेकिन Olympics में ये तमाम मुल्क ग्रेट ब्रिटेन की तरफ से सिर्फ एक साथ ही खेलते हैं। तो अब इस सूरत में इन सब मुल्कों की एक टीम बनाना इंग्लैंड cricket बोर्ड के लिए एक चैलेंज तो ज़रूर होगा। 2028 के Los Angeles Olympics में cricket को 128 साल बाद Olympics में वापसी मिलेगी और सचिन तेंदुलकर Olympics में cricket को बतौर ब्रांड एम्बेसडर इसकी वापसी को यकीनी बनाने का चेहरा बनाएंगे। लेकिन cricket के Olympics में जाने से कम अज़ कम पाकिस्तान और इंडिया से कम अज़ कम भी पंद्रह मजीद अफराद ओलंपिक स्क्वाड में बढ़ जाएंगे। फिर चाहे cricket का गोल्ड मेडल ऑस्ट्रेलिया ही क्यों ना उठा ले, लेकिन फिर भी सिल्वर और ब्रॉन्ज तो बनता है ना।
तो कैसे लगी आपको हमारी वीडियो, इसका लाजमी बताइएगा। अगर अच्छा लगे तो क्रिकेट Qasim Saleem को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम अपनी अगली वीडियो में Los Angeles Olympics यानी कि 2028 Olympics में कुछ अलग और कुछ नया होने वाले कुछ अहम बातों का बताने वाले हैं। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, शुक्रिया।